हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो आज हम बनाएँगे व्रत के लिए साबूदाना खिचड़ी, जो कि बहुत ही खिली खिली बनकर तैयार होगी और बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो साबूदाना खिचड़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पे दो कप साबूदाना लिए हैं। इनको तीन से चार बार अच्छे से धो लेंगे। साबूदाना को हमने अच्छे से धो करके ले लिया है। अब इसमें डेढ़ कप पानी डालेंगे। तो हमने यहाँ पे दो कप साबूदाना और डेढ़ कप पानी लिया है। अब इसे कवर करके चार से पाँच घंटे के लिए सोक होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे हमने कुछ साबूदाना खिचड़ी बनाने के लिए तैयारियाँ कर ली हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें वन टेबल स्पून घी डालेंगे। घी में वन फोर्थ कप मूंगफली डाल के फ्राई कर लेंगे। मूंगफली अच्छे से फ्राई हो चुकी है, अब इनको निकाल लेंगे। अब उसी घी में हाफ़ टी स्पून जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से भुन जाने के बाद में इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च और एक छोटा टुकड़ा ग्रेट किया हुआ अदरक का लेंगे। अब इसमें दो कटे हुए कच्चे आलू लेंगे। अगर आपके पास उबले हुए आलू हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। इसे दो मिनट फ्राई करने के बाद में कवर करके दो मिनट के लिए पकाएँगे। आलू को चेक कर लेंगे। देखिए आलू थोड़े पक गए हैं। अब इसमें एक चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच सेंधा नमक डालेंगे, दो कटे हुए टमाटर डालेंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे कवर करके दो मिनट के लिए और पकाएँगे ताकि टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएँ और आलू भी अच्छे से पक जाएँ। दो मिनट बाद में चेक करेंगे। देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। जो हमने साबूदाना सोक करके रखे थे वो हमने दो कप साबूदाना लिए थे, लेकिन हम आधे साबूदाना ही खिचड़ी के लिए यूज़ करेंगे, आधे का हम और कुछ बनाएँगे। तो हमने यहाँ पे एक कप साबूदाना ले लिए हैं खिचड़ी बनाने के लिए। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे कवर करके दो मिनट के लिए पकाएँगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। दो मिनट बाद में इसे चेक कर लेंगे। फिर से कवर करके इसे दो मिनट के लिए फिर से पकाएँगे।
इसे ज़्यादा देर तक ढककर ना पकाएँ, वरना ये साबूदाने हैं जो चिपक जाएँगे आपस में। अब इसे दो मिनट के लिए फिर से पकाएँगे कवर करके। फिर से चेक कर लेंगे इसे। देखिए साबूदाना की खिचड़ी बन चुकी है और देखिए बहुत ही खिली खिली बनकर तैयार हुई है। देखिए कितना आसान है साबूदाना की खिचड़ी बनाना और देखिए बहुत ही खिली खिली बनकर तैयार हुई है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और नवरात्रा के व्रत में या किसी भी फलाहार के व्रत में इसे खाएँ, बहुत ही मज़ेदार लगती है। और अब इसमें फ्राई की हुई मूंगफली डालेंगे, आधे नींबू का रस डालेंगे, थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए बहुत ही खिली खिली खिचड़ी बनकर तैयार हुई है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.